देवदास मैं भी नहीं जानता आप जानते हैं अमेरिका दुनिया का सबसे ताकत वर देश दुनिया के सभी देशों के लोग यहां आते हैं कुछ लोग घूमने फिरने के लिए और बहुत से लोग पैसे कमाने के लिए अमेरिका में लोग कम समय में ही धन्मान बन सकते हैं अमेरिका रिष्टे नाते भुला कर काम करने की जगाय है अमेरिका यहाँ न पडोसी से बात करने के लिए समय है और ना ही पलट कर देखने की फुर्सत प्रेंज से ज्यादा रफ्तार और वक्स से ज्यादा काम इस पैसे कमाने की दौड में कई इंडियन भी शामिल है कुछ लोग ऐसे हैं जो अमेरिका आकर यहीं के होकर रह गए और ऐसा काम किया कि अमेरिका भी उन पर करोग करता है उन्हीं में से एक है धरम राज लक्ष्मी नारणा उन्हें हारना पसंद नहीं लिहाजा सामने वाले को कोई मौका नहीं देते ये एक ऐसे एनराई हैं जिन्होंने राजनीती में बहुत नाम कमाया और आज सेनिटर दूसरे राज्जों के गवर्नर इनका वेट कर रहे हैं क्योंकि ये आज यहां इसपीज देने वाले ये यहां क्या कर रहे हैं इससे हमें क्या लेन देने हम जरा इनके घर पर एक नजर डालते हैं यह धरम राज की सासुमा नाम है चंद्र लेखा अमेरिका में रहती हैं पर इंडिया पर जान चुड़कती हैं कोई इन से 10 मिनिट बात कर ले तो 11 मिनिट में इंडिया जाने की तैयारी करने लगेगा मैंने सही कहाना चंद्र लेखा इसमें मेरा कुछ नहीं जी सारे भारत देश की खुबिया हैं अपने आचार व्यवाद चुडाने से यह कभी नहीं छूटेंगे जी तुलसी जी के फेरे के बिना ना ही हम कुछ पी सकते हैं ना ही खा सकते हैं भगवान को नैवेदी भी नहीं चड़ा सकते हैं खाने से याद आया अरे मिठाई लाल कुछ अभी नहीं मुन्ना इसका नाम मिठाइलाल है काम के सिलसले में इनके दावाद के पास आया था उन्हें इंप्रेस करने के लिए ऐसी चाय बना कर पिलाई कि उनका सिर्दर्ट छूओ गया फिर क्या सेनेटर ने उनका पासपोर्ट जला दिया तब से यह यहाँ पार्ट टाइम कोक और फॉल टाइम पिये टू इन वन काम कर रहा है क्यो औरे मुन्ने को नहीं भेजूगी तो उठेगा नहीं उठते ही इसकी शकल देख लेता हूँ तो दिन अच्छा जाता है अ देखा न इस घर में मेरी एमेर सिर्फ यह जाता है देखो पैर उठाकर प्रणाम कर रहा है इतना खुश होने की जरूत नहीं है क्यों उसने पैर उठाया प्रणाम करने के लिए नहीं तो फिर प्रणाम करने के लिए नहीं है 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 लगता है जैसे कोई शक्ती मुझे आकाश में उड़ा लिये जा रही है एक नया रिष्टा जैसे मुझसे कहता हो कि मैं सिर्फ तुम्हारे लिए बना हूँ मानो याद दिला रहा हो कि मेरा संगीत से ऐसा क्या नाता है जिसे सुनते ही नानी पिताजी फ्रेंड्स सब बेकार लगते हैं कावाली अरे तुम्हारे लेच छूट रहेए बिटी मध्यम पंचम को छोड़ाया पंचम मध्यम को नानी अब संगीत जानती है मैं नहीं जानूगी तो कौन जानेगा मुझे गान कोकिला का पुरसकार भी मिला है तुम्हारे नाना जी से ज्यादा मुझे संगीत सी प्यार था यहीं से परशान हो के तो उमर कह ना मू बाद कर मुझे पड़ापट संगीत सिखा दो नानानी मैंने किसे सर्फ लगाई है अब मुझसे यह सब नहीं होगा यानि नहीं सिखांगी उदास के हो रही हो इंडिया जाकर सिख लो इंडिया जाकर अगे बढ़ोगी पर आपसे आगे जाने कलिए इसको इतनी दूर जाने की क्या ज बेटी, वैसे भी यहाँ समा हॉलिडेज है ना, तो हम लोग इंडिया चलते हैं कम ओन बेबिस, रिच कॉलेज वालों के पास ही नहीं, हम देसे गॉर्मेंट कॉलेज वालों के पास भी का रही है, आईए, बैठिये इडियोट हाई मेरे सपनों की लानी पिक्चर में नहीं देखा क्या अबे जाना तेरी तो यह क्या था सेंसर, सिनिमा में देखा नहीं क्या ओ, वाट असरप्राइज, हम दोनों की सोच एक जैसी है, आईए, मेरी बैक पर बैकी बैक पर? कहा है? वह देखो क्या यह बैक है? या एक साल पहले ही खरीदा एक साल पहले वहला कितने साल पहले खरीदा था मुझे पता नहीं यह ड्रेस भी उसे किसाथ खरीदा है? करका स्था खरीएए और करुखु द्सका इपाइर जा के चाहिए क्या है कितने साल होए तुझ यृच को लडे कि लड़कियां जब तक नहीं पढ़ जाती Cisco ने अचे और अब जाना गए ugly पाइड रूको फान पर वेस्तृट तुम तो फस्ट है इडियोट तेरी येसी बहुत देखी ए रुको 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 तुम मेरी बाइक पर बैठोगी अच्छा कम चेकम मेरी बाइक तक तुम आओ ना क्यों धक्का देने के लिए क्यों रहे चंगा सेट होई की नहीं हटना पैठने जे देवदास हाई रेंच की लड़कियों से प्यार करूंगा तो मेंटेन करना मुश्किल होगा ना मैंने क्या बुरा का एक ही बार बाइक पर बैठने के लिए वो भी नहीं है बगवान मेरी इतनी सुमित पूरी नहीं करे खाँ जेंग चंगा वागवान ने सुन ली ऑन तामने देख जुली माइसल बाभी तो यूरी एक पायओं पर बैठोगी तो दीन मेहिने बाद किसी स्यों में होगी कर दो कर देख सब फिर शर्कारी कप आज वाल यक शखल देखते ही सारा का सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है हम जब किसी का रास्ता रोकता है तो फिर पीछे नहीं है समझा देखो अगर मारा मारी करनी है तो या तो हम तुम्हें मारेंगे या तो तुम हमें मारोंगे लेकिन एक बात है यह मामला पुलिस लग नहीं जाना चाहिए ठीक है बोलो कहां मिलोगे कॉलेज के पिछे होली पहाड़ी पे ए गौरी तुम्हारे कॉलेज का एक लड़का और हमारे कॉलेज का एक लड़का इस पॉइंट से बाइक स्टार्ट करेगा और उस चटान के पास तक जाएगा यहां से दोनों ही एक साथ अपनी अपनी बाइक स्टार्ट करके ठीक उस पॉइंट के पास जाकर बाइक को रोकने के बजाए उसे खाई में जाने देंगे जो पहले ऐसा कर लेगा वही विनर गोशित होगा जिसका कंट्रोल छूट जाएगा और बाइक के साथ खाई में जागिरेगा या जो डर कर पहले ही कूच जाएगा उसे हार माननी होगी कहो मन्जूर है गेम को इंट्रेस्टिंग करना है तो बाइक के ब्रेक कटेंगे और मजाएगा यह है यह है गवर्मेंट कॉलेज का असली वेट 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 कंडिशन ना होने वाली गेम में थिल नहीं होता इस गेम में हारने वाले कॉलेज के लड़के जीतने वाले कॉलेज के एलिया में गलती से भी नहीं आएगे और अगर आ गए तो चुप चाप अपने पॉकेट से रुमाल निकाल कर जीतने वालों के शू क्लीन करके उसे रुमाल से मुझ पोचकर सर जुकाना होगा मंदूर है मंदूर है रुक जा रहे छोटो इस खेल में तू क्या कर्दब दिखा पाएगा मै देख ताओन को रहे इस पॉर्ण ऐसे वार को हुआ दो कर दो कर दो कर दोगर गदर कर में वह वह ओ एंध्या अगे एंडिया इंडिया रिलेश ओमाई डियर पारवतीसं बहत पेले मैंने दो मनति मांगी थी पहली मुझे इंडिया भेजना दूसरी इंडिया के सब से अच्छे एड़के से मेरी भानु की शाधि करना पहली तो तो दूसरी भी करो, मेरे प्यारे से भगवाल वक्रतुंड महाकाय सुर्य कोटी समब्रभा निर्विग्नम कुर्मे देवा सर्वकार ये पर्वानाम ये देव कहा है? बक्त जनो प्रणाम इस मंदिर में उपस्थित सिल्क साड़ी वाली सीता जैसे देवियों, जरी साड़ी वाली महान देवियों क्या आपने अश्ट लक्ष्मी जैसे सुन्दर देवी को कहीं देखा है? मैंने देखा है, बड़ी भागे शाली है वो लक्ष्मी, मसीने से सराबोर है वो लक्ष्मी बाफ करना लक्ष्मी देवी, आप मचे कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं, इसलिए ऐसा करना पड़ादा है, प्लीज, माईक के पास आकर अपना जुमका ले जाएगे अंधेरा होगी, आप मैं उसे पहचान हूगा कैसे आप मैं वही हूँ, जिस लक्ष्मी देवी के लिए अभी आपने अनाउंस किया था मैं बड़ा खुश नसीब हूँ, मंदिर में इतने लोग हैं, पर जुमका मुझे ही मिला मुझे जुमका देंगे प्लीज पास सो रुपए दीजी और जुमका ले जाएगे क्या कहा आपने आपके फाइदे के लिए मांग रहा हूँ, यूही दे दूँगा तो फिर से गुमा देंगी, पर कीमत चुकानी पड़ेगी तो आगे से आप इसे संभाल कर रखेंगी इमादारी के साथ थोड़ी सी शरारत सिहत के लिए अच्छी होती है जी आपका चुमका, थैंक्स, थैंक्स तो आपके माता पिता को कहना चाहिए, वो क्यों? कुछ सवालों के जवाब, इंसान को अपने दिल से ही पुछने चाहिए, इंट्रेस्टिंग क्यारेक्टर कि आपके जाए, कहा गया था यार? मंदर में एक लड़की देखिए रहे है अच्छा? सुन्दर लड़कें आखों को अच्छी लगती है पर वो लड़की मेरे दिल को भादे हैं. कहीं तो उससे प्यार तो नहीं करने लगा? हाँ यार. तो उस लड़की की फैमली वालों का लड़की मेरे लिए बनी होगी तो दोबारा ज़रूर मिलेगी तब मैं उसे नहीं छोड़ूँगा मुझे ऐसा लगता था मैं अमेरिका से भारत सर्फ संगीत सीखने आई हूँ पर अमेरिका में चुसुर हर समय मेरे अंदर गूशता था शायद वही सुर मुझे यहां खीच लाया है वरना यहां इतनी दूर बजने वाली धोन वहां कैसे सुनाई देती पता नहीं उसकी हर बात मुझे क्यों अच्छी लगे अंधेरे में मैं उसे देख तो नहीं पाई न अरे लक्षमी देवी हाई मैं हूँ देव गावर्मेंट कॉलेज का है ध्यान मत दो इंट्रोडक्शन अच्छा नहीं है यह क्या गुस्सा ही नहीं आ रहा है इतना बिंदास आदमी हूँ आज नर्वस क्यों रहा हूँ ए ऐसी क्यों देख रहे हूँ सुनो मेरे अंदर एक बोल देता हूँ बोलो वह क्या है इन लड़कों के पास बहुत पावर्फुल डायलोग्स होते हैं हमें मीची बात में फसा लेते हैं अगर तब भी हम प्यार नहीं करेंगे तो मनाएंगे या फिर डराएंगे और फिर में रोकर गिर गिर आकर हमारे पैनों पे गिर जाएं यह कैसी महिमा है का आठाशी कमाक्षी बोलो मतुरा मिनाक्षी बोलो देवियों की देवी महादेवी बोलो यह क्या चमतकार है बचकम बपालम एक चक्रम महाभोगम दादा जी के धाइं आक बाईं आक बड़ी आख छोटी आक कौन सा रोग है कल जो लड़की मंदर में दे उसकी सारी सच्चा ही आके बताऊंगा पालम दारू के पैग और मच्छी के टुकडे चढ़ाओंगा बताओ न वह लड़की यहां की नहीं है उसका धर यहां नहीं है लड़की अमेरिका से आई है वो तेरे जैसे को नहीं मिलेगी बीक में नहीं बोलते बेटा वो अमेरिक अप्चे कर फुर से उड़ जाएगी उसे मैं अपनी बाइक पर बठा कर दिखाऊंगा बिंदी लगूरी से, बिंदी लगूरी से, शार दरात्री, शार दरात्री, शार दरात्री, अन्नूल हमे बन, बन इन अमेरिका, में पो इंजिया चूली, चाहे कुछ भी हो जाये, उसे अपनी बाइक पर मेट में होगा बाबलिस, स्प्लेंडिट एक सुन्दर चीज की तारीफ, जब एक सुन्दर लड़की कर रही है, तो उसकी सुन्दर दौर बढ़ जाती है पोईट्री है क्या, सिली बन लो ओ माय पारवती सन, मैंने तुसे अच्छा सा लड़का मांगा था, तुरंत इस लड़के को भानू के रास्ते से हटा कर, हौनहार शरीफ और संसकारी लड़के से इसका रिष्टा करा दो अरे, उस लंबे बाल वाले को कहीं देखा या, उससे परसो साई बाबा के मंदिर में लड़की को छेड़ रहा था, तुमने वार्निंग की कि न, ये वही है, छंगा, देख लो उससे मैं एक पर किसको मारता हूँ दुबारा हाथ नहीं लगाता, जानता है न तू, तो फिर वो लड़की, एक्स्क्यूज मी, भगवान देख रहा है, वो खामोश नहीं बेठेगा, उस बैचारी लड़की के घर में, निश्चिती भारत माता जैसे उसकी नानी होगी, अच्छ सक्छेस हो गया मामू, उस बोबी का मामला उसकी नानी देख लेगी, पर मुझे भानू से तुम्हें ही मिलाना होगा, उसके लिए भी मास्टर ब्लास्टर प्लान है, भानू की पसंद क्या है वो पता लगाकर उसे उठाना होगा, उठाना होगा, दो दिन तक शिपा कर लेकिन भानू को पसंद क्या है कुट्टे का पिल्ला क्या हो रहा है यह कुट्टा बहुत क्यूट है पसंद आया तो लेकर जाहिए अपने घर होका तो ना क्या कहां वो कह रहा है कि घर में जगह नहीं है कोई बात नहीं बाहर रखो यह कोई सामान है डाउट है मैंने तुम्हें इसे चूरी करते वह देख लिया देख लिया बहुत मेहनत किया अगर तुम इसे अपने पास रखोगे भी तो ना यह तुम से पहले मेरे पास आ जाएगा कितना नुकसान हुग जो सोचाता हो नहीं जोटा सा डाउट है क्या यह स्पेसिल कॉलिटी का डॉग है ना इसके काटने से हमारे चंगा को 14 इंजेक्शन तो नहीं लगवाने पड़ेंगे ना बेलकुल नहीं पर एक इंजेक्शन जहां काटा है वहां लगेगा क्यों है हमारी केंटिन में क्यों है हो किसी लिए तो जा ला है कंडिशन भूलत है हो क्या हमारे एरिया में आओगे तो क्या करना है मालू मैं ना मर्दान की याद आ रही है क्या वन्टू बोलना होगा क्या वान टू थू थ्री कांडिशन कांडिशन ही है तुम्हारा दिया हुआ पनिश्मेंट अभी पुरा ने हुआ है क्यों रहे गेम के रहा तुम्हार देख रहा हुँ या देख रहा है चल रहे है करकली बेख कर रही हो चलो बाइक से ड्रॉप कर देता हूं भानु को बाइक से ड्रॉप करने जा रहा है तेरी लव स्टोरी क्लोज क्यृत कि अट्रॉप क्याहर ने कि मी अटरॉप को बाimm Krr मेरी कार आ गई है हम लोग कल मिले यह शूर सी यू बाई अरे यार अब मुझसे नहीं रहा जाएगा फ्रेंट्शिप डेर आज से आर दिन के बाद है लेकिन मैं कल ही से लिप्रेट करूंगा देव देव भानु को इंप्रेस करने के लिए बॉबी फ्रेंट्शिप पार्टी एरेंज करने वाला है यार देव उसे भी लड़की के सामने अपमानित करना होगा उसे डॉमिनेस करके हम लोग भी फ्रेंट्शिप डे मनाएंगे यह अंगर नहीं हो गया वो क्यों वो लोग श्रेया को ला रहे है यार श्रेया आएगी तो उनके लिए पर नाचेगी हमारे लिए ये क्या पागलपन है मुझे किद्नैप करके यहां क्यों लाए हो ये श्रेया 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 आये ना महा ओम श्री श्रेया आये ना महा श्रेया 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 श rágrowón चराने मेरी जया जा ड्यूटर कोकलेज के लिए पिब्सक Rim and हमारे पास पैसा नहीं यह तो क्या अप से बहुत प्यार करते हैं जबर्दस्ती आपको उठाकर ले तो आए लेकिन जबर्दस्ती डांस नहीं करवा सकते हैं चलिए आपको इस कॉले में छोड़ दो तुम लोगों का प्यार देखकर मैंने इलादा बदल दिया है मैं तुम्हारी कॉलेज में डांस करूंगी करवाजाटने तुम्हारी का प्यार मैं तुम्हारी कॉले भीसे भीसे कि ग्लीए वेशे कॉले में दियए kur। मैं हूँ एक मस्त समा ओर अबा ओर अबा शाम है ये जबा जबा मैं हूँ एक मस्त समा जिंदगी जीनेगा मजाल लोना मैं हूँ एक छुई मुई छून नहीं मुझको कोई दूर से ही मेरे साथ खेलोना देवानो अपना जेगर देवानो अपना जेगर लुटनो जाए समभालो मेरे हुसन के जादू से खुद को बचालो तेरे जोसे मुझके पुदा सेकडो और वीजा मेरा छोड़ो छोड़ो मन चलो खंबरे, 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 खंबरे शाम है ये जवा जवा मैं हूँ एक मस्त समान सिन्देगे जीने कमसा लेलो ना खंबरे, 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 खंब बाग में अकेली हूँ फूल में चमेली हूँ तोड़ो ना उछे तोड़ो ना रातु कसी कली हूँ मैं चाहत की डली हूँ मैं छोड़ो ना उछे छोड़ो ना हत जाओ दूर मैं हूँ मगरूर हीरो वही है जो तमदाल हो मेरे देवर पड़े कड़े कड़े मेरे नखरे पड़े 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 रोतासी रंगीन उल्पत में सजालो अरे उस नौर इश्क भरे महतल का मजालो शाम है ये जवा जवा में हूँ एक मस्त समा जिंदगी जीने का मजाल लोना को जारे इसifully ह luckily जवादे पंदट्सक जान उल्क में हादे थेते रोना कर दो कि जीना है व्ड़े माIt ढाय में हूँ जवा rubbish औरो ओना जारे व्ड़े का ये लिंदग्वा उधर जाओं तो है वही उधर जाओं तो है वही परवाने मेरे परवाने प्यार की बीमारी से इसकी बेकरारी से अंजाने सभी अंजाने ये तो पागल है इन सबको आज भाँजाना होगा पागल खाने जिसमें नशा मेरा चरी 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 बड़ जाए हाँ शरी खरी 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 अपनी केता गर में तुमकी तो लगालो आसोई होई ये अपनी पस्मत को जगालो तेरे जैसे मुझ में विदा सेंकड़ों अर बीजा मेरा छड़ो छड़ा मन जलो खंदरे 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 शाम है ये जबा जबा ऐा मैं हूँ एक मस्त समा सिंदिगे जीने का मजाने लोंaben मैं हूँ एक छूँए-मूइचूनँगा नहीं मुझ को कोई दूर से ही मेरे साथ खेलो न nah पूरा फंक्शन प्लान चौपट कर दिया डोंट वरी, हम आज ही सिलिबरेट करेंगे ओके ना भानू को इंप्रेस करना चाहता था और उल्टाव से वोबी से सेंप्रती हो गए हाई यो फ्रेंड्स, वेल्कम टो वर न्यू शुवान पाटी दोन बाई बॉबी ये देखो, सिर्फ एक से ही फ्रेंशिप करना तो रूटीन है इसलिए यहां आई हुई सारी लड़कियों को उनके बॉइ फ्रेंड्स भी कोई भी चीज ला करके यहां टेबल पर रखनी होगी बाई की ओके ये बाद में पावर आप कर दूगा अंधेरे में बाई उस टेबल के पास जाकर एक-एक कीचेन उखा लेंगे वो कीचेन जिस लड़की की होगी वो लड़की उस लड़के के राद आज की राद पूरी खुशी से चाइन पास करेगी अंधेरी में बाई कीचेन तुमें ही मिलेगी मैं इस गेमें पाटिसेबर नहीं करूँगी लड़कियों को फसाने की चीप ट्रिक है मुझे ये सब बिलकुल पसंद नहीं हलो, बहुत हो गया अब तक बहुत टाइम वेस्ट किया मैंने मुझे पता है तुम्हारे देश में लड़की इस उम्र में डेटिंग पर ना जाए बॉइफ्रेंट्स के साथ ना घूमे तो पैरेंट्स को डाउट होता है और उसे जूडी पार्लर लेकर के जाते है तुम्हारे अंबर भी कोई, कमी है क्या? बोलो ना बोलो बोलो क्या देख रहे तू? रुको रहे इस पार ममका छोड़ू को देते है चल जा, निकाल ले क्या बख्वास कर रहा है यार, तू कहीं पागल तो नहीं हो गया है अरे भाई के पैर तो देख, तोड़ दे, इसके तोनों पैर तोड़ दे ये, भाई ने मुझे से कहा है, मैं डील करूँगा तोन, असाओधान या अकेले पर काय अरवार करते हैं मैं तुम्हें यहां मारूँगा, तो तुम हमारी गेंग पर खात लगा कर चोट करोगे और तेरे कॉलेज में मारूँगा, तो हमारे कॉलेज के सामने से निकलने में भी डर लगेगा एक कॉलेज में पढ़ना और दूसरे में जाकर एक्जाम देना यही बहादुरी है अपने कॉलेज में छोड़ दू और तेरे कॉलेज में तुझे पीटू तो क्या सीन होगा तब आएगा असली मजा कल तेरे कॉलेज आऊँगा तो अकेला तो नहीं आएगा जितने लोग ला सकता है ले आना फिर भी तू मेरे हाज से नहीं बचपाएगा वहीं सब के सामने तुझे मारूंगा और उसके बास से गलती से भी तेरी गेंग से कोई हमारे एरिय में आया तो उसे रुमाल से जूते साफ करके उसी से अपना मूग पुछना होगा हाथ पांद कर अपना सर छुकाना होगा याद रखना कल तेरे कॉले जाओंगा बहुत बड़ी गलती कर रहा है दर गया न यहीं तो मुझे चाहिए यह यह देवदास डरने वाले को नहीं मारता देवदास का काम है मार मार कर डर आना चल चाह रहे उट ले यह तो सच में आगी है यार यारे छटकूर रात को बानू के सामने इमोशनल होकर कमिट्मेंट किया होगा तो मैंने सोचा बाकि सुबा होते तू सिच्वेशन को समझ लेगा और यहां नहीं आएगा लेकिन वादे के मुताब है तू तो आगी है रहे आओ प्लीज मैं अकेला ही आओंगा चाहे तुम लोग कितने भी हो तू अकेला ही है हम लोग दर से अब यहां जो कुछ भी होने वाला उसकी वज़ा से फ्यूचर में जितने भी ज़रूरी काम करने के बारे में तुमने तोच रखा होगा वो करने के लाइट नहीं बचोगे सपने बहुत देखता है पक्वास पत करो हम यहां गड़े मुर्दे उखाड़ने के लिए नहीं जमा हुए हैं आजा स्पुम लाएट प्जाव लाएट उ्हा हाँ कि नहींदे सर घंड सा्विदू आप इंख्या शाब हो आप वो आप ही लुड एर्ओào हाँ, हाँ, हाँ हाँ, हाँ, हाँ हाँ, हाँ गजीन्डरी कर दिए нужно बढऱ्ीन कर देन और बढऱ्ीन कर दिए अंया गिर tumors इन स्षब आटार कर दो तेनी आमास created by दूओ आरright लूओ आरी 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 तहीं भॉलो उसके सथ बाइक पर जो नहीं बढ़ जाएगी कि एए फिर किसी लड़की को छेड़ने से पहले आज का दिन याद कर लेना कि इस कॉलेज वाले इस लड़की को आपनी बाइक पर नहीं बिठा सके अपने शेर ने बिठा लिया कि इस बाइक पर कीछे बिठा कर लाया कितनी जगा ब्रेक लगाया बता अरे वा आई हाई क्या साथ चाहले है पी आई को अब हमयु और साथ चाह सेयर करके पूना चाहती हो प्लानी हमेशा इंडिया के भाइचाणी की बारें बताती रहती थी लेकिन अबभी तक ऐसा कुछ यहाथ कि जानता हूँ असली इंडिया को है मैं जानता हूँ काल सुबाइध काल सुल किंटीन में मिलता को तुरो तो न्हूंसे हम्हाइब क्यांटिन में मिलें अध्यक has a वानु ने कहा कल चुबह कैंटीन में मिलेगी यानी 12 घंटे बाद मतलब 720 मिनिट और इसका मतलब हुआ इतना समय में उसी देखे बेना नहीं रह सकता है हमने इतना समय साथ मिलकर बिताया जुवल आवर्स मतलब 720 मिनिट्स मतलब 43,200 सेकंड्स हम मिले बगे नहीं रह सकते हैं इस सोचते ही मेरा दिल क्या तुम्हें एक बार और देखते हैं मुझसे कुछ ज्यादा ही सोचती है इससे तो आभ ही आई लव यू बोलना होगा मैं भी ऐसे सोचता हूं इसलिए एक बात कहना चाहता हूँ क्या है इस पर दोपटा में जुपा कर रखना है क्या है थाथ चलाओगे इस हालत में जाओगे तो टॉस पोस्ट वाले तुम्हें पहले पकड़ेंगे घर चलो प्रेशो कर कल चली जाना जरा बानू के नंबर पर फोन लगाओ बानू सो रही है बात कीजिए हलो रॉंग नंबर है लगता है इसका कोई दीवाना है तभी तो ब्लेंग कॉल कर रहा है लगता है उसी का फोन है अभी बताता हूं इसको हाँ बोल रहे क्या है कौन बोल रहे है तू पहले तू बता तू कोन है वेवाकूफ वहाँ भानू है क्या हाँ है दो दूनों से हम दोनों बहुत ज्यादा गूम रहे है इसलिए ठक कर आराम की नीज सो रही है एक बार भानू कूठा करकर फोन दे दे वो खुद बता देगी मैं कौन हूं कब फो बहुत अगे बढ़ गया तुम दोना का प्यार पता रही वहाँ कर इतना बड़ा हो गया है कि उसके खोश्वू यहां तक आ रही है तुझी केसे पता चला शबूत मिल रहे है ने अच्छा कल भानू तुछे क्या बोली थी पूरा शाहर घुमाने को बोली तुमने उसे यही प्यार कहते हैं यही प्यार है हाँ यार यही तो प्यार है यही तो प्यार है अगर ज्यादा मिलूंगी तो कहीं कुछ गलतने कर बैठे यही सोचकर सो गई यही तुझे डौट है अभी फैसला करता हूं यह ले अपने प्रेम के बारे में कम बताएगी नहीं बताएगी इसी को प्यार कहते है और टेलीफोन बॉक्स की तरह होती है उसमें कौई डलना होता है उसमें कौई डलने के बादी बुलवाना परता है बुलवाओंगा यह बानू यार लेट सेव सम्फान शाम को साड़ी चार को आना एच होटो एक स्पेशल चाहे मैंने तुम्हाने साथ फूलिशली बिहेव करके तुम्हें हर्ट किया है आम सॉरी तुम वेस्टन कल्चर से आई हो यह मालूम होते वे भी मेरे दिमाग में यह थौट नहीं आ चलेगा नेक्स्ट वीकेंड चांस मुझे दे देना दे चुकी है जोटू नेक्स्ट वीकेंड यह साथ में है अंजा नहीं एडवांस बोकिंग क्या हुआ कोई डाउट है तुझे डिसेपॉंट नहीं करूंगा मैं तुम्हारे एक्सपेक्टेशन से अच्छा करूंगा मै यह बात करते करते अपना एरिया छोड़कर हमारे इरिया में आ गया है ना- है कर डिश में उप्लोमारे तो कि अपने के बार बार नहीं यादा रही है वान टू बोलना पड़ेगा वान टू थ्री देव बाइक निका लो जो बोल रहे हो धान से सुन देव को मेरे बारे में और मुझको देव की बारे में सब कुछ मालूम है तुझे हम दोनों के बीच की डीटेल्स देना मैं ज़रूरी नहीं समझती हूँ देव लेट्स को का चलना जहां तुम्हारी मरसी हो पता है भानु कल तुझी एक बात बताते बताते रूट गया तुम पूछोगे नहीं वह क्या बात है कौंसी बात थी बताओ ना भानु यू टेलीफन वाक्स हाई वाई से भीकॉ खो? खो? आए पे शड़ी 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 कर दो कर दो तु ही मेरा दिल है तु ही मेरी धड़कन तु ही मेरी चाहत तु ही मेरी तड़पन मैं तुछ पे मरता हूँ तु ही मेरी तु ही मेरी तु ही तु ही मेरी दिल है तू ही मेरी धड़कन, तू ही मेरी चाहत, तू ही मेरी तड़पन, तू ही मेरा दिल है, तू ही मेरी धड़कन तेरी खातिर हसके मैं चड़ जाओंगा सुली पर नाजी पाओंगा मैं तुम्हारे पिना तनहा यहाँ मुझको है यकी ये कि एक ना एक दिन अपनी उल्पत का बसाना करेगा बाया ये साधा जहाँ इश्क नाम है कुद्रत का इश्क नाम है जन्नत का इश्क नाम है हिमत का इश्क नाम है चाहत का ये दन ये मन सारा जीवन मेरा हर पल लम है लम हा है तुछ पे ही अर पन तु ही मेरा तु ही मेरा दिल है तु ही मेरी धड़कन मैं तुछ पे मरता हूँ दिल्लिजबा जो करूंगा निभाओंगा हमेशा रखूंगा अपने दिल में छुपा के तुझे सदा के लिए तु माने या ना माने पर मुझे को ये लगता है की भेंजा है खुदाने मुझे तेरे लिए तुझे मेरे लिए इश्क नाम है यादों का इश्क नाम है बादों का वो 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 इश्क नाम है सासों का इश्क नाम एहसासों का वो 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 ना जाने हम, ना जानो तुम, बंध जाते हैं जितने प्रेमी, कैसा है ये बंधन तु ही मेरा, हाँ, तु ही मेरा, तु ही मेरा दिल है, तु ही मेरी धड़कन, मैं तुछ पर मरता हूँ तु ही मेरा दिल्नकी ओ है, मैंने तेरे नाम, तेरे लिए ही मेरे सुव हो शाम, तेरी एदा, का मैं हूँ गुलाम है कारी रोक रहे हैं मुझे थपड़ मारेगी नहीं तो कि तो को कर रहे हुआ है कहां जा रहे हैं रोप और रूप है रूप है रूप है तो ऐसे नहीं मानेगी किट्नेप करना पड़ेगा कोई है मुझे क्यों इसा मान दिया है कि कहां पर हूं कोई बता तो क्यों नहीं प्लीज है इतना चिल्ला क्यों रही है जम करना चाहती है अब यह महदराबाद से 62 किलो मीटर दूर उत्तर दिशा में एक वीराने जंगल में है यहां कोई नहीं आ सकता देवी जैसे चमतकारी लड़की कितना रोला है तूने मुझे इधर जाता हूं तो उधर चली जाती है उधर आता हूं तो इधर चली जाती है सापुन जैसे फिसल जाती है जब जैसा चाहती है वैसा मुझे नचाती रहती है पागल समझती है मुझे राणुगा एक! कहां तुझे पता है कि तुमारे कुत्टे को क्यों किट्नैप किया मैंने? कुत्ता मत कहो, उसका नम मुन्ना है. ठीक है, मुन्ना है. तुम्से मिलने के लिए उसे उठाया. पहले क्या था? और अब देखो क्या हो गया हूँ. तुमने मुझे हीरो से जीरो बना दिया है मेरी बाइक पर क्यों बैठी वो भी कोई बाइक है वो भी क्या कुता है ठीक किस दिन तुम मेरी बाइक पर बैठी उस दिन से मेरे पेटरोल का खर्च पड़ गया 20 पिक अप का, 30 ड्रॉप करने का पदले में क्या मिला ठेंगा एक रुपया नहीं बचा जब अपनी बैलेंस शीट देखी न तो उसमें जीरो बचा था सच है पता है तुम्हें ये समयने क्यों किया नई समझोगी ये मा, ये देउदास पहले कैसा था और अब देउदास देखो कितनी मुसीबत आ गई है दिल की सारी बाते जट से बोल देता था तेरी चक्कर में बरबाद हो गया बरबाद बताओ मैंने कुछ गलत किया ऐसा करना गलत ही है न जी ये जी क्या है जी अपने आप से मुझे दूर कर रही हो ठीक है क्या गलत है बताओ जी आपने पपी लिया न जी उसके पहले आपने क्या किया जी आँ मैंने क्या किया जी उस दिन आपके कालेज वालों को जब मैंने मारा तो आप बड़ी स्टाइल से कैसे मेरे पीछे आकर बाइक पर बैठ गई थी वो क्या मैंने कहा था, खुदी अगर बैटी थी न, अगर आपके दिल में कुछ नहीं था, तो क्यों बैटी थी पोटो जाने दो, वो जूट था, उसके बाद असली इंडिया देखने के बहाने, एक पूरा दिन मेरे साथ बिदाया अचा-चा खाने खिलाये वो क्या था, अब बताओ उसे क्या कहते हैं, वो भी जूट था न, ओके, जूट था, उस दिन जब उस आदमी ने हमारे बारे में पुछ नहीं, ऐसे का मतलब लगाएगा, यहाँ, उस दिन होटल के पास, तुमको डॉप करके, वापस लोटकर, तुमारी हाले देखने के लिए, तुमारे पास बापस आया था, तो क्या हुआ था उस दिन, तुम भी लोटकर वापस आई थी जैलने आ हमारे इसका क्या मतलब लग जवान लड़की जिसके साथ खून का रिष्टान हो अगर बाइक पर बैठेगी तो उसके चुनी से साड़ी से यहां तक कि उसके खुश्बू से भी जवान लड़के की रग रग में आग ना लग जाए ऐसा नहीं हो सकता कुछ भी समझ में नहीं आया समझ में नहीं आया यही यही फीलिंग आती है यह भी प्रेंट्शिप है ना इसे तुम भले प्रेंट्शिप मानो लेकिन मैं नहीं मानता प्रेंट्शिप तो एक बहाना है बहुत से लोगों के लिए इसकी आड में लोग पास आते हैं और एक दूसरे को फंसा लेते हैं यह सब मैं नहीं मानत तुम्हें यहां क्यों लाया, वो कर लूँगा, उसके बाद तुम आजाद, वो ही नहीं आएगा मुझे प्लीज, हेल्पी प्लीज मेरे दिल की सारी भडास निकल गई, आई लव यू बोलने के लिए लाया था, बोल दिया, प्यार करना बहुत बड़ी बात नहीं है, उसे एक्स्प्रेस करना बहुत मुश्किल है, आज नहीं बताता तो जिन्दगी बर तुमारे पीछे घूमता रहता, मेरे जैसे कई लड़ कहने की कोशिश की न, तो मैं तुमारी कोई भी बात नहीं सुनूंगा, आँ, ए बानुम, तुमने जो भी किया पर एक बात कहना चाहता हूँ, अमेरिका में पैदा होने के बाद भी गुसा होकर एक पपी के लिए तुमने जो थपड मारा, वो बात मुझे अच्छी लगी, मैंने कसके नहीं बांधा है, डेड़ गांट बांधी है, वाँ यहां हाँ जरा साहलाओगी तो अपने आप खोल जाएगी, खोल ले और जा, मैंने पच्पन में खरी जाता हूँ, जूते को साफ करवाया रहे, ए चोटो, तिनकी पाच्छा है, चोटो, 3x6, हाई, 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 देव, तुमसे कुछ बात करनी थी, देव, देव, बेटी भानू, तू बिल्कुल जिंदा मत कर, मैं मंदिर जा रहे हूँ, अगर स अब कुछ ठीक नहीं, वहां तो अच्छा नहीं होगा, इसे वार्निंग देकर आती उगनेश को, अरे बता ना भूल गई, उस दिन देवदास के छूटे हुए कपडे लॉन्डिस से आगे है, बेटी, जा कर उसके फ्रेंज को दे दो, बेटी, बेवगे लॉन को दो आनी हमा वुर भना जाओके का फ्रेंज को खीजन प्लीज गॉर्ट मुना थैंक यू मुना ओ भाई देवदास वहर कहा है? इसी गली में थोड़ा आगे जाने पर है लेकिन वहां गारी नहीं जाएगी ए छोटू साहब को देवदास का घर बता दे रुकिये रुकिये वह सामने वाला देवदास का रुब है देवदास यहां रहते हैं? मैं हूँ आप कौन? भानु का फादर हूँ अंकल अंधर आए आए बठे थैंक यू एए एक मिनिट सोखेट सोखेट बठे कफी डिलस्टी चर्वात या कुछ और? तुमारी पसंद का कलरफुल सोडा अंधोनों के लिए लाने के लिए मैंने बोल दिया है देखो भानु मेरी बहुत ज़्यादा इज़त करती है और वह आगे पीछे सोचे बीना कोई भी काम नहीं करेगी इसलिए उसे इतनी ज़्यादा फ्रिडम दी है मैंने अब पता चला कि उसे प्यार हो गया है तो देखने आया हूँ कि वह लड़का कैसा है जिसे वह प्यार करती है यह लो क्वालिटी जगह है इस लो क्वालिटी में तुझे देखकर बहुत रिलाक्स हो गया मैं जानते हो क्यों? क्योंकि मैं भी ऐसी जगा से आया हूँ, यहां से आने वाले में एक अजब सा फायर होता है, उसके अंदर बहुत सारी उम्मीदे होती है, और जब वो उपर उड़ जाता है, तो उस पोजिशन को समहनने के लिए उसमें बहुत ज्यादा जोश होता है, और व प्रेंट्स को लेकर के होटल में चले आना, डाडी, बहुत पसंद आया मुझे, डाडी, मैं आपको बताने ही वाले थी, तुम ढर गई क्या, मैं ना बताता तो तुम छोड़ देती, अरे देखने वाले देखे ना देखे, भूल तो खिलते रहते हैं, वैसे ही प्यार के सा बेटा, देवदास बहुत ही अच्छा लड़का है, अच्छा, आपका आशिर्वाद इसके साथ पहले से ही है, वो तो सब ठीक है, लेकिन दूसरा सर्प्रेस क्या है, बानु, आज तक तुमारा हर बढ़ने हम लोग एक साथ रहकरी सेलिबरेट करते हैं, इस बार भी साथ म बुक्ट है, तुमारो वन ओक्लोप फ्लाइट, इलेवन ओक्लोप चेकिंग, एक बार देवदास से बात कर लेती तो, मैंने बताया ना बेटी, देवदास से मिलकर आ रहा हूं मैं, हालो, कौन है, अहां, एक मिनिट बेटा, देवदास बात कर रहा है, डाडी, देव, टाइम बताया था ना, तुम उस टाइम पर यहां आ आ जाना बिलकुल, ठीक है, एक बाई, कल ठीक, देवदास बाजे, वो तुमें सेंड़ आफ करने के लिए, यहां होटल में आ जाएगा, थाइंक यू डाडी, देवदास को दस बजे आने के लिए बोला था, दस पांच हो रहे हैं अभी, अभी तक है क्यों नहीं बेटी, वही तो डाडी मैं भी वही सोच रही हूँ, चलो अब तुम टेंशन क्यों ले रही हो, अमेरिका पस्ते वहां से फोन कर लेना, चलो बेटी, राट का टाइम हो रहा है, ठीक इस समय वो घर से होटल के लिए निकला होगा चलो, आजिए मेरिका टाइम हो बेटी, यह वो समय है जब वो होटल के अंदर पहुंच गया होगा, बानो होटल में मिलूँगा बोलकर यहां आ गए मैं कितनी टेंशन में थी पता है कुछ काम बता कर नहीं करने चाहिए तभी तो मसा आएगा है ना अंकल बहुत है पेटा हम वापस राट दिन में लौटाएंगे यह तो बता है साना हां मताया है इसका टाइम हो रहा है इसलिए ज़ कलर सोडा पिएंगे क्या ससूर जी मुझे यहां एक्सपेक्ट नहीं किया होगा ना आपने ही का था ना लोकल लोगों में फायर होता है फायर वाला हर इंसान रिवर्स में भी सोचता है अमेरिका का एश्वाराम की जिदेगी जीने वाला सिनेटर मेरे पास आता है और कहता है कि अपनी बेटी कहां तेरे हाथ में दे दूँगा मुझे बागल समझ रखाय क्या तुने ओए देवदास मैं इस स्टेज से चड़कर इस स्टेज तक पहुंचा हूँ मेरी चड़ी यूई सीनिया तु मुझे मत दिखा वो तो मैं कपका भूल चुका हूँ रहे मेरी बे मेरी चाहिए पहुदा मेरी तुझे है तु पागल हो गया क्या खुदी बानु को छोड़का चलेंग करके आया आज कल तुझे ओवर कॉंफिडेंस हो गया है मैं कर सकता हूँ ये और मैं ही कर सकता हूँ ये ओवर कॉंफिडेंस है डेफिनेट मैं भानु को लेकर आऊँगा मुझे भरोसा है अमेरिका को क्या अपने ननिहाल समझा है कि ट्रेन पकड़ा और पहुंच किया सुबह ही भी हो लेकिन है तो जमीन पर ही विजा के लिए य सुनने के बाद बजने वाली ताली मुझे अच्छे लगती है फ्रेंट्स कि नाते मुझे अंकरेज भली मत करो और अब न ही रहे मिरी बात 3 मिल कर किसी भी तरह से पैसे कमायेंंगे और तुमारे सभर कि तयारी करेंगे मा लक्ष्मी का ही सारा खेल है अरे ये तो इंडियन रुपिया है ये यहां नहीं चलेगा बेटा बिल्कुल सही बोला मा जी आपने बेटा भानू एक इंडियन कोईन अमेरिका में नहीं चलता है उसी तरह से इस अमेरिकन सेनेटर का इंडिया में किया हुआ वादा भी कभी नहीं चल सकता है वहाँ न रोक कर वो तुम्हें अमेरिका से वापस ले जाएगा देवदास में मुझे इस रूपय का चैलेंज किया है अब तुम उसे भूल जाओ बेटी तुम अब वहाँ कभी नहीं जा सकती है जरा एक बार अपने आसपास तो देखो बेटी यहां 50 से भी ज्यादा लोग है अमेरिका के अलग अलग से आयोए करोड़ पती इन में अमेरिकंस अफ्रिकंस इंडियन सभी तरह के लोग है इन में से तुम किसी को भी अपने पती के लिए सिलट कर सकती हो उसकी जात क्या है धर्म क्या है यह मैं कभी भी नहीं को है देवदास का ओए 20 दिन प्यार आपके 18 साल के प्यार के सामने कुछ भी नहीं आप जिससे कहेंगे उसे शादी कर लोंगी आपने बिल्कुल सही सुना है आपकी पसंद के लड़की सहीkonुग, वा, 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 व, वा, वा, कम on, कम on, कम on, कम on त्रगवन वेलकम वान्टाइट मैं वन वेच देट प्लीज प्लीज किया बेटि तो अपने लीन उनवेज नहीं मंगाएगी यह और देव दास को पसंद नहीं नहीं दिव दास और रंस अनाद स्थाड़्स विकाम सेंडियर असेट्स नौ एसेट्स I'm sorry Next time, Batola No, but actually, no, please Don't miss my time I've got some documents here Go away No, please No, no, please Yes Tawasad, this is my mom Namaste Hi, this is my son Lucky and my family Hi You're a very beautiful family Yes, I'm sure you know You're a very beautiful family How are you? Why are you sitting here? Sit down Thank you Go and take the girl My mouth My mouth And my mouth I'm soul I'm soul I'm soul I'm soul I'm soul I'm soul इसको ना समझो तमाशा दिल की ले भाशा इश्क तुमको है वैसे ही मच को है इसको ना समझो तमाशा दिल की ले भाशा मानोगर मेरी बाति मन में जाको अपने मानोगर मेरी बाति मन में जाको अपने इश्क की हपीकत को दिल से योगो अपने इसको ना समझो तमाशा दिल की ले भाशा इश्क है पामनी रिष्टा जो तोड़े दोटे नारे इश्क है पामनी रिष्टा जो तोड़े दोटे नारे धड़कन को सासों को इसके हर रहसासों को कोई समझे नारे कोई गर न समझे तो हम क्या करे अमरे कुन क्या समझे बिनला दिन को रोक न पाए तो हम को क्या रोकोगे इसको ना समझो तमाशा दिल की ये भाशा इश्क इनको है इश्क इनको है इश्क इनको है वैसे ही मुझको है इसको ना समझो तमाशा दिल की ये भाशा इसको इसको ना समझे इसक्षण को तमाशा दिल की ये वैसे ही दो है दूप में जो मुर्छा जाए फूल जैसी नाम है धमकाने से जो डर जाए ऐसी लड़की नाम है मैं उसकी वो मेरा प्यार मेरा गहरा कोई समझे नारे कोई कर न समझे तो मैं क्या करूँ अब भी नहीं समझे ग्या तो टाइटैनिक के जैसा फिर वक्त नाए दोबारा इसको ना समझो तमाशा दिल की ये भशा इश्क इनको है इश्क इनको है इश्क सबको है वैजे ही मुझ को है इसको ना समझो तमाशा दिल की ये माशा पन्मन में है चाहत जीवन भी है चाहत रग रग में है चाहत कणकण में है चाहत ये दूरी भी चाहत मजबूरी भी चाहत कोना भी है चाहत, खोना भी है चाहत, जीना चाहत, मरना चाहत, नफरत का विशुपीना चाहत, हमको भी है चाहत, चाहत देवदास पसंद करता है मुझको, देवदास को पसंद करती हूँ मैं देवतास को यहां से, मेरे दिमाग से निकालना नामुम्किन है, इसके बापी मुझसे शादी करना चाहोगे ए भानू नहीं अंकल, कूल, भानू ने मुझसे एक क्वेशन पूछा, मैंने अभी तक उसका जवाब नहीं दिया क्यों, घर से पढ़ कर आकर जवाब दोगे भानू, तुम्हारे पिता ने तुम्हारे प्यार को छुपाया, लेकिन निडर होकर तुमने अपने दिल की सारी बात बताई यहां डेटिंग किसी से और मैरेज किसी और से तो होता ही रहता है आजकल के कल्चर में तुम्हारे टाइप के लड़किया बहुत मिल जाती है तो क्या उन सबसे शादी करूगी क्या बिटा? अंकल, हर आदमी एक लड़की का पती तो बनता ही है लेकिन हर आदमी अमेरिकन सेनेटर का दामाद नहीं बनता और मुझे वो स्टेटर्स चाहिए या, कितना ब्राड मैंडेड है ये तुम ही बन सकती हो मेरे असली दामाद तूला यूज एंट्रो है सोचा था पर ये तो थ्रो किया वा यूज करता है अंकल, आप मोहरत निकालिए ठीक है, ठीक है जाट, लेट्स गो अठारा सालोस तो मैंने इतने लाड़ प्यास से तुझे पाल पुसकर बढ़ा किया है और एक महीने में ही वो लड़का तुमारे लिए सब कुछ हो गया अब तो ऐसा लगता है कि इतने दिन में देतास के बगर कैसे रही उसके प्यार के बिना अठारा साल कैसे बिताए समझ में नहीं आता इस धर्म राज को तुम शॉक ट्रिट्मेंट दोगी? मेरे होने वाले दमाद लखी ने कैसा शॉक दिया तुम्हे? जब मुव बंद कर चावी होने तक किसी कमरे में पड़ी रहा अगर आवाज की तो बार दूगा तुम्हें इस धर्म राज को डेलाने चली है ये तो क्या कर रहा है? कुछ मत बोलो अरे सुन तो अरे का मुव बंद रखो ज्यादा बोलू की ना तो तुम्हें भी उस कमरे में बंद कर दूगा मैं इस धर्म राज को शौक देगी वह इस धर्म राज को एज सेरेटर आप इसे कह रही है क्यों? मेरी बाते सुनकर बीपी बढ़ गया ना आपका? उस दिन रेस्टोरेंट में मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था आप धोका देकर मुझे यहां लाए थे ना? मुझे बन करके पनिश्मेंट दे रहे हैं लेकिन यह पनिश्मेंट नहीं है मेरे लिए तो यह गिफ्ट है बाहार रहूंगी तो सुबह से ही तुम्हारी सड़ीवी शकल देखनी पड़ेगी अंदर रहूंगी तो कम से कम 24 गंटे अपने लवर की यादों के साथ खुश तो रह पाऊंगी इस तरह की बाते कहां से सिखिए हैं तुम्हें वो देवदास भी ऐसा ही है बिलकुल आत में आई लड़की को छोड़कर उसने मुझे चैलेंज किया उससे तो देवदास का तो कुछ नहीं कर पाएगा जितना भरोसा उसको खुद पर है उतना ही भरोसा उसे मुझ पर भी है देखना वो यहां पर जरूर आएगा और मुझे लेकर जाएगा दिन में सपने देख रही हो जहां यह धर्म राश्ताय करेगा वहीं तुम्हें शादी करनी होगी देवदास से शादी करके अगले दिन ही मर जाओ तो भी कोई कम नहीं पर किसी और से शादी नहीं करूंगी सर आलाद विस्थर तक आ चुके हैं लाइट बुजाने के सिवा और कुछ नहीं कर सकते हैं प्यार के लिए कोई इतना पागल होता है क्या तो किसके लिए होते हैं जानुजी रेडी है ना रेडी हो क्या विल गो पर टेक्ट सर श्रियाजी का फोन है हाई श्रिया आव यू आव यू आइम फाइन श्यानु मुझे पता चला है कि तुम नए आर्टिस्ट्रों को लेकर अमेरिका में श्यूटिंग करने जा रहे हो उनका वीजा कब बनवाने जा रहे हो अगले हपते तक जाओंगा एक काम था आपसे आपसे एक फ्रेवर चाहिए था मेरी रेस्पॉंसिबिलीटी होगी काम हो जाएगा सब्सक्राइब येस गोटो काश्च नमीट टू और पेद वीजा फीज वीज शेंड यूज पासपोर्ट फ्रकूरियर थेक्स अलोट मुझे भी इंडिया भीज़गी तो चुपरे मैं अपने आखों के सामने ये सब होता हुआ नहीं देख सकती नहीं देख सकती तो समझाओ उसे उठ गई कहा वह उठेकी तो गाली सुनाई देगी ना सार सेनेट के लिए जा रहा हूं रड़की को समाल कर रखना एक इंडियान कौन अमेरिका में नहीं चलता है उसी तरहसे इस अमेरीकन सेनेटर का इंडिया में किया वादा इंडिया अपने आपक पी नहीं चल सकता है अप्छः को का मर गया मित्हाइलल तो बेटा क्या हुआ सर बीटा जब अ हुआ पानी लड़ा पानी दे गाम पानी तब जो क्या हुआ कि गञाल अपानी का अनदर दे ना कि बाहर दे यह कोई मजाक लग रहा है तुम्हें यह धरम राज्च क्या कहा था इंडियन कोई अमेरिका में नहीं चलेगा इसी इंडियन कोई ने एक अमेरिका की सिनेटर को थर-थर काफ़े पर मजबूर कर दिया है मुझे नहीं उस लड़की को समझाओ हाँ जब मैं अपने डामाद को इना समझा पाई तो उसकी बेटी को क्या समझाओंगी दिल के जादू का नाम होता है प्यार और इस प्यार में मैं पूरी तरह से डूप चुकी हूँ आठ दिन कमरे में बंद हैने के बाद भी मुझे उजाले की कोई जरूरत नहीं है एक तू है कि चारो तरफ उजाला रहने के बाद भी तू अंधिरे से डर रहा है उसी डर के कारण तू लिफ्ट में एक मिनिट भी नहीं रह पाया यही यही फरक है तेरी पोजिशन और मेर नहीं छोड़ूंगा क्या हुआ रे अभी तक अमेरिका नहीं गया इससे हुआ क्या अभी तक यहीं पड़ा है अभी मसाख मत कर वो यह सर्विस वाले से जो तुने मेरा वीजा और पास्पोर्ट लिया है वो चुप-चाप वापस कर दे तो तुझे मालूप चल गया इसे दे नहीं देगा इसका तोड़ पाणिक करना पड़े रएी टाउंचोंग निकाले गान अच्वात निकालेगा यह मालूम है ना इसले पास्पोर्ट अपने पास नहीं रखा उसे चुपा कर रखाए मैंने और अगर वो वापस चाहिए तो इसे काम करना हुबार क्या करना होगा? अगर मुझसे कम टाइम में तुने ट्रेन को वर्टेक कर लिया तो वीजा पासपर्ट तुम्हारा होगा ऐसा मत करना छोटो इसमें जरूर इनकी कोई चाल लगती है तू जीस पठ्री पर जा रहा है उसके अच्छानक से ट्रेन आ गई तो खत्रा दोनों के लिए है और जब खत्रा ना हो गेम में त्रील नहीं होता तेरा टाइम अच्छा रहा और अगर सामने से ट्रेन नहीं आई तो भानू तेरी होगी मैं रेडी हो कर दो वार को तो खत्री है खत्री है जिए तर जाई्याब का प्रेंग खत्री पर जाई्याब किरें और देवार प्रज़िए और देवार आपिए! बोबी, खुद को पैसे वाला समझ कर, मैंने तुम्हारे साथ बुरा बरताव किया, लेकिन पैसे से आने वाली मौज मस्ति और एंजॉयमेंट के लिए जो जीवन चाहिए, आज तुने वो जीवन मुझे वापस लुटाया है दोस्त, बोबी, कॉल फुर यू, हलो, बोबी, प्रेन गेम में तुमने देलदास को मार दिया ना, आपके कहने पर मैंने उसे बिलकुल मार दिया, अब आप उसे भूल जाए सर, तुम्हारा होने वाला सस्वर, अब जाकर ये कुशकबरी बानु को बतानी चाहिए मुझे, है वानु, तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशकबरी है, तुम्हारा देवदास, लगता है बेटी के टॉर्चर से पागल हो गया है, ओए, सुन, वो देवदास, क्या है सर ये ट्रेन का खेल, खेल नहीं रहे, गेम, कंफर्म ये पूरा पागल हो गया है, उदर से एक ट्रेन, इधर से एक ट्रेन, उसमें आप है, इसमें मैं हूँ, तु अपना मुबंद र परीच में पागल हो गया है, क्या आपको ऐसा भी लग रहा है, तु आपगल हो गया है, आपको ऐसा भी लग रहा है, क्या हो अबिटा देवदास के मरने की खबर सुनते ही बेचारा पागल हो गया तीदस मर गया ओल्ड न्यूज मैंने ही तो उसे मरवाया चैलेंज करेगा और वो भी धर्मराज को वोई चैलेंज का केम खेल कर उस्ट्रेन के नीचे उसकी समाजी बनवा दी मैंने बाभु देवदास अब इसो तुमारे दूसके दात भी नहीं चूटे थे सर आप अगर थपड़ ना मारो तो एक बात बोलू यह सुपशमाचार भानु ने सुन लिया तो गड़बड़ो जाएगी क्या गड़बड़ोगी शौक से कहीं भानु भी यह लुटी ना सबस्कार एक कर लोगी यही सोचता ना प्यार करने वालो का एक दूसे के ऊपर पूरा पूरा अधिकार होता है यह दूसरे को बिना बताए सुसाइट करने का अधिकार मुझको ही नहीं, किसी लवर को नहीं होता वो देवता सच में मर गया है रहे डाड़ी, वो नहीं मर सकता है डाड़ी ओवर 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 कांपिटेंस अरे वो देवता सच में मर गया है तेन में सपना देख रहे हैं उसे कुछ हुआ तो मुझे पता चल जाएगा और मुझे कुछ हुआ तो उसे पता चल जाएगा देट इस दे मैजिक ओफ लव देवदास जरूर आएगा इस उन इस वे क्या साथ देवदास मर गया बोलके धोका दिया आपने मुझे ऐसी बात है अमेरीका मेरी प्रेमीका को जनम देने वाले देश मेरे आने से आज तेरा जनम धन्या हो गया अच्छा है देखो देवदास यहां की गौवर्मेंट ने हमारी यूनिट को सिर्फ 15 दिन की परमिशन दी है इतने दिनों में तुम्हारी लव स्टोरी सक्से सोया फेल हो आज से ठीक 15 दिन शाम को साथ बज़े तुम्हें यहां आँगा अपने ही रिस्पॉंसबिल्टी पर तुम्हें यहां लाया हो मेरे लिए कोई प्रॉब्लम क्रियेट मत करना यह डॉलर्स अपने पास रखो तुम्हारे काम आएंगे थेंक्स वाओ इसका घर तो बड़े महल जैसा है सासुर जी ने इंजजा मचा किया है झाँ हुआ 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 है यह जिएऑ वह रहुआ है आप हुआ है वह प्रॉदर इसर शड़ीड़। भी लिए लिए कि अचेर लिए जो में पासप्रॉट जो है प्रहा है यह व्केव क्सा के लिंगिए बजए लिह क्का प्सना नियार का अमसाना? ओव नाइस! व्यूंक तेक में आज विलाइन? इस अर्स्क्रिक्टर्रीडएर रिए दोंट स्टेइयर, मुवववेश ओके एंजोर अमेरिका यह अंके अंशी जीवन कोई फाइदा नहीं है इसे अचाही मर जा ताइम बेस्ट तो विल्डिंग देख रही हो अगर तो नीचे पहुचने से पहले ही जाने का जाएगी जाओ कुद ऑगी रुक रहे क्या बोला क्या हुआ लोकेशन चेंज कर रही हो मुझे नहीं मरना वो क्यों बड़ी मुश्किल से तो दो बास्ट करने के लिए हिम्मद जुटा भाई थी मैं इस बार तेरी वज़े से फेल हो गई फिर से हिम्मद जुटाने के लिए टाइम लगेगा पर तो मरना क्यों चाहती हो पहली बार हाइज स्कूल में दूसरी बार कॉलेज में तिसरी बार ओफिस में तीन बार लव में फेल हुचुकी हूँ आट उसकी लड़की से रिष्टा है कैसा रिष्टा वो लड़की मुझे प्यार करती है अलो प्यार के लिए इतनी मुसीबति उठाकर यहां पर आये हो प्यार तुमारे लिए कितना कीमती है यह देखकर मुझे अच्छा लबा मुझे प्यार पाने के लिए किसी ने हेल्प नही के लिए जा रहे हैं इस बाद से नेटर टिकट आपको ही मिले इसलिए हम सब भारतियों का समर्थान आपके साथ है कि मेरे प्रती आपका अभिनंदन और महुपत ऐसे बरकरार रहा तो इस बार विजय प्राप्स करके अपने देश की शान को विश्य भर में और दस गुना बढ़ा दूंगा मैं कि मिलते हैं अस्मिल प्राप को यहां के लुग अपके बारे में सब कुछ जानते हैं लेकिन इंडिया वाले लोग थड़ा कम जानते हैं उनके लिए अंचे लिए हमारे जएमिन बीई को एक कि ंटव्यी टर्ष ही ड़े डालो के शर आपकी नजर में इंडिया बहुत मांह पिर एंडिया में क्यों नहीं रहते, यहां क्यों रहते हैं? पताई दो एक इंडियन कि अमेरिका में सीनेतर होना महान बात नहीं है क्या? तूम तो इंटर्विव लेती ही रहतीय हो है ना मैं इंटर्विव लूँगा तो लोगों के लिए कुछ अलग होगा ना तो माइक दे दो मिस्टर धर्म राज तू ये कौन सा खेल खेल रहा है बेबी के कठीन प्रशनों का उतर देते हुए सर्मून वाना पड़ेगा मैं आपसे सरल सरल पूछ यूँगा ठीक है ना ठीक है अब आया हूट पाड़ के निचे रिहर्सल कर रहा था हाई वीवर्स मिठाइल आल उन दो लाइन आपकी टीवी अगर बन दे तो उसे चालू कीजिए धर्म राज लक्षमी नारण जी आपको मेरा नमस्कार मजबूरी है कीजिए आपको देखने से शांती और साहनुबूती का रूप कहलाने वाला भारत देश देख रहा हूँ ऐसा लग रहा है तू मामुली आदमी से सेनेटर कैसे बना आप कैसे बने आप यती इंसान महिनत करे तो भगवान भी बन सकता है उबामा सुनेगा तो सर फोड़ लेगा उसे हिंदी नहीं आती ना इसलिए बाई दवे इतनी छोटी उमर में आप इतने उपर कैसे पहुंच गए सर जो काम कल करना है उसे मैं आज ही करता हूँ इतने फाल्टू पेठे रहते हो एक लेले क्या भाम इतना परशान क्या हो रहे हो बहुत टाइम है ना एक फाल्टू सा कोश्चन तास खेलते हो इस नाच्रल तास में आपको कौन सा पत्ता पसंद है बादशा और कवी आली दास आपकी मा को राम दास आपकी बेटी को आपकी सवाल मेरे जैसे नौजवानों को क्या संदेश देंगे अब नौजवान है यहां आइम अन्मेरिट ओवर दर्चल सा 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 कि आए सासर जी दुबारा कभी इंट्यूव्यू का नाम नहीं रहा थत्ते है प्रम है प्रम है वो मरा नहीं है मेरे दिमाग में सेट हो चुका है पक्का पागल हो है रिलेक्स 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 प्रम था मुण में पर्षी पकड़ा हुआ है कमान यां कुछ भी चिन मुण में डाल लेता है यूजलेस उसमें क्या लिखाया दूंपड़ा मुनना को पकड़िए जिट्टी देजिए जिए राम बहेंगन एक किलो भिंडी दो किलो मिलेगा तो लौकी आदा किलो टमाटर देस किलो आलू चार किलो प्याज दो किलो दूर का डिपा कोफी का डिपा नूडल क्या है सामान की लिस्ते देख लिए इतना नाटक ज़रूरी है क्या अरे नहीं इसमें कोई मेसेज चुपा हुआ है हां क्या चुपा बताओ मैं कोई अनपड़ गावार नहीं हूँ बश्पन से स्क क्यों रही हो आपने जान देकर यह भी एक्साइट को टॉर्चर है हाँ देल को हिम्मत बंधाते रही और तुमारे यहां आने के बाद मैं अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ आप मुझसे नहीं रहा जाता पता नहीं क्या हो जाए कल का दिन यादकार देनोंग और जो मैं करूँगा उसे तुम सिद्धी की बन नहीं बुलबाओ कि ओके नो प्रावल्लम आइवल टॉक टॉक टॉर क्लोस अपर देखना लड़की भाग रही है लड़की का भाग ना देख रहे हो क्यों भाग रही है देखो मुना मुना बाट बॉई क्या हुआ भाणो कहां भागे जा रही थी मुना भाग रहा था नानी पता न मैं इसके बगर नहीं रह सकती फिर कभी ऐसा ना हो इसलिए कमरे में बंद करके रखूंगी देखो न बेटी तीन साल से जो कुत्ता साथ है उसके भागने पर तुम उसके पीछे दोड़ रही हो सोचो कितना दुख हुआ होगा उन्हें कितरी राते बीना सोय गुजारी है उसने ये सर्फ मैं ही जानती हूँ बेटी मैंने कई बार उसे अकले में रोते हुए देखा है जो मर गया उसके लिए जिन्दा लोगों को रूरा कर तुझे क्या मिल जाएगा बेटी मुझे माफ कर दुना निमा मुन्ना ने मेरी आँके खोल दी लेला को बदलने वाला कुटा अब आगे से पिताजी का दिल कभी नहीं दुखाऊंगी भगवान कितने दिनों बाद मेरी बेटी को सतबुद्धी दिये तुने बीटा तू कब आया लगता है आंक में कच्रा आगया क्या है बेटा बोल ना सास और दमाद ने पहली बार मा बेटी का प्यार देख रहा हूं देवदास के मरने की खबर सबसे पहले तुझे लगी थी मुझे इस बात पर यकिन आ गया लेकिन भानु को ये बात समझने में बहुत वक्त लगया इसलिए अभी मैं लड़की को मंदिर ले सब्सक्राइब इसका मूट बदल जाए तुम इसको में मंदिर में रखना मैं दमाद को लेकर क्या हूंगा तोनों को मिलवा देंगे सब्सक्राइब के अवाज में इसा चेंज क्यों खुशी से मेरा कला बैट के आए रहे सर मुझे एक डाउट है सार ऐसे समय में डाउट के लिए टाइम चाहिए के सार अरे वो मंदिर खुशी के समय में ऐसा डाउट बिल्कुल नहीं आना चाहिए चला रुको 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 अरे होली खेल रहे हैं उनके पास गाड़ी रुप दो क्या सर क्या देख रहे हैं बेटी में बदलाव को देखकर बरुसा नहीं है ब्राम है ब्राम है पागल पागल हो गया तू क्यों रे तो अभी तक यहां क्यों खड़ा है गया क्यों नहीं तुने कहा था ना भानु का दिल बदलने से पहले लड़के को लेके मंदिर पहुंचाऊंगा चल बेटा तो जल्दी जाओ अब जब दुखी रहोगे तभी पुछूंगा सब्सक्राइब क्या मतला तरसल बात यह है कि हमारे यहां तो होली दर्दिन के बाद आएगी पर उसके बाद आपके लिए ऐसी होली कभी नहीं आएगी मतला तुने उस देवदास को अब इसका भी जवाव आपको देना होगा क्या फागल नहींगा क्या यहाँ प्रफ। यहाँ प्रफ। धर यहाँ प्रफ। टाम उसके लिए लुटीशियों इसका सब्सक्राइब थेरा यहाँ यूजरेस फैलोज यूजरेस फैलोज गोबैक एक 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 अब बना सकते हैं पैसे मिलने चाहिए तीजे सर अज होली नहीं है यह मुझे मालूम था वही मेरा नया डाउट था वही मैं आपसे पूछने माला था फिर क्यों नहीं पूछा तुम ले दुख में पूछने कले का और यहां आपको लड़की को लेकर भागया होगा वह वह नोम अन्स लैंज है कोई नहीं आ सकता कर सुबह मैं आपक इसी चंड तुमें पिकप कर लोंगी तब तक राच्छा राणी और सारिक सब तुम ही हो एंच़्ोय यूसेल्स बाइए लाल वाल नो तरचे चलो ठीक है एक गेम खेलते हैं मैं तुम्हें जहां टच करूँगा तुम भी मुझे वहीं टच करोगी जलेगा अहां अकेले में तुम्हारे साथ आई यह तो मौके का फाइदा उधाना चाहते हूं क्या ओक्यों के तुम्हें डाउट है कि मैं एडवांटेज क्या है आओ खाले कसम, ना होगे हम जुदा आओ खाले कसम, ना होगे हम जुदा मेरा भी ये जीवन, बस तच पे ही फिदा एक ना पाए कभी ये तार का सिल्सिला परता जाए सदा, हम दोनों का होस्ना हम तो बस बने है एक दूजे के लिए आओ खाले कसम, ना होगे हम जुदा मेरा भी ये जीवन, बस तच पे ही फिदा मेरा भी ये जीवन, बस तच पे ही जीवन, बस दोन झाए मेरा भी ये जीवन से लिदे वगे भी ये चिदा भी ये ये वे घूजे तेरे बिना मेरे सनम कुछ ना अच्छा लगे अब मुझे कव अपना हर्स अपना सच्छा लगे तेरे लिए मैं छोड़ जा तेरे लिए बेजा परवा तेरे नाम करती अपनी जिन्दगी तुझसे ही जुड़ी है मेरी है खुशी हम तो बस बने है कदूजे के लिए आओ खाले कसम ना होगे हम जुदा मेरा भी ये जीवन बस तुझ पे ही बिना कर दो बस तेरे लिए जा खाले की दोड़ी है कर दो कर दो और नहीं घोना नजरों से एक बल भी दूर नहीं होना तुमाना अपना निभाना है इश्क मेही मिट जाना है तेरा मेरा साथ हो हर जनम जनम तोड़ते अब प्यार की इन हगो को हम अपने प्यार के दवा है आसवा जमी आओ खाले कसम ना होंगे हम जुदा मेरा भी जीवन बस कुछ पे ही फिदा रुक ना पाए कभी ये तौर का सिल्सिला बढ़ता जाए सदा हम दोनों का होसना हम तो बस बने है एक दूजे के लिए ला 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 हुआ पाले के विदा हपिप पाले का सिल्सिला हभी बल्दवानों जब से पहले मैंने तुम्हें विश्किया हूँ आप आप मेरे बादे भी तुमने शुक्र दिया है मैं उसे कभी नहीं भूलूँगी तब तो मेरी कर्जा उतार दूगे तो मैं यह कर्जा उतार दूगे हुलो मैं हो भानू कहां तुम कहां तुम इस समय शादी में किसकी शादी में हो मेरी देवदास के साथ भगवास बगवास शादी खिलवार है कया उसके बारे में कुछ भी पता है तुम्हें पहले घर के लोग देखते है और पर सखाई होती है उसके बाद बड़ो के सामने सिंदूर भरना होता है तब होती है तब होती है शादी हमारी शादी भी समाज के मताबिक ही हुई है मेरी और देव्दास की पहली मुलाकात इंडिया में हुई थी बहुत जलदी हम एक दुसरे को समझने लगे हमारी नजर से देखो, हमारा प्यास समझ में आएगा जिस दिन सारे रिष्टेक्ट तोड़कर हम एक दुस्य की बाहों में समा गए थे उसी दिन हमारी सगाई हो गई थी पंच तत्वों को साक्षी मान कर जिस दिन हमने एक दुस्य के होटों पर होट रखे थे उसी दिन शादी हो गई थी अब हम लोग हानीमून प्लान कर रहे है डाड़ी कहां है कहां है तुम्हारा देवदास कहां है रसूर जी अगर उसमें फोल कट कर गया तो हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा वो कहां है पता लगाना है बाद कीजिए बाद कीजिए ए मिठाई लाद कंफ्यूज मत हो रहे मैं न्यूयार्क से ही बात कर रहा हूं यह दोखा देकर मेरी बेटी को लेगा और खुद का मन कहता है रहे तुमिर का आगा गया और अब दूसरा याद कर तेरे घर पे आया हायसो सुटी लेकिन तुझे पता नहीं चल पाया तो इसमें मेरी क्या गल्ती एक बात और याद कर, तेरे घर से नहीं तेरे दिल से भी भानु को बाहर निकाल दिया, तेरे चंचो के सामने उसे उठा कर लाया और तू कुछ नहीं कर सका, ए देवदास, हर समय में हर कोई सही नहीं हो सकता है रहे, इतना सब कुछ सही करते आये हो, लेकिन एक छोटी सी गलती कर गए तो, भानु को इंडिया ले जाकरके, वहाँ से तुम्हे फोन करना चाहिए था मुझे, लेकिन यहाँ से फोन किया तुमने, इसलिए तुम धमराज अपने पास ले करके नहीं आया ना, तो न्यू यू यॉक स्टेट का सीनेटर पत छोड़ देगा, उसके लिए कितना टाइम टाइए, 24 गंटे, 48 गंटे, या 12 गंटे बहुत है मेरे लिए, ले ले, बोनस टाइम कितना चाहिए, 15 मिनिट्स, 30 मिनिट्स, 40 मिनिट्स, एक सेक को भरका दिया है, गुस्से में तेरा बाप आगे पीछे कुछ नी सोचेगा, अब मैं आराम से उसकी जड़े उखार सकता हूँ, हे, किसी भी आदमी का प्लस पॉइंट, बैट टाइम में उसका माइनस पॉइंट बन जाता है, उसका प्लस पॉइंट है, हिम्मत, उसे भरक अब आपने वस में कर लिया, फास गया वो, इक्योरिटी, कमान, को, और सोच एवरिवेर, आइवान माइ दाटर, आधे इदर जाओ, आधे उदर जाओ, जो बचे आपने घाजाओ, इस धंदार को चलिंज करता है, वो, गास, गो, एवरिवर, साच एवरिवर, इंच इच अब ही बताना होगा, बता, बता, बताना, आपको बता कर हिलाना चाहता था पर आपने हिला दिया में भूल गया, यादा क्या, इलाओ मसर फिर रूल जाओंगा, इससे पहले कभी किसे ने बोल में बच्चा रखकर गाउ में ढूंडा है, मतलब वो, अपने पास हो सकता है, अपने घर में हो सकता है, अपने ओफिस में हो सकता है, हलो, हलो ससूर जी, तुम हमेशा पाप नहीं, कभी-कभी पुन्य भी करते हो, तुमारे कहने का मतलब, टेंशन में भी भिकारी को डॉलर दिया न, उन्हें ये सब कहां से देख लिया, मेरी हिम्मत की दादो ससूर जी वो डॉलर लेने वाला में ही था, ये, देवदास बहर ही बैठा कुआ है, ये, देवदास, वे, क्या तक वही रहूंगा ससूर जी, टेंशन में तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें भी पता नहीं है, जल्दवाजी क्यों करते हो, अभी तो बहुत टाइम है, आराम से सोच लिखो, ये टेबलेट ले क्या, अब आउ, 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 ए, मैं तुझे छोड़ू गाने रहे, पकड़के बताओ तो जानू, शिट, गुएंट सच अल रेल्मे स्टेशन, गुएंट अलो, थिनेटर, वे, कुन फाउंद ये, दॉटर, वे, कुन फाउंद ये, दॉटर, ए, देवदास, क्या सासुर जी, रेल्वे स्टेशन में ढून रहा है, ढून रहा है, ढून रहा है, अरे, ये कैसी बेवपूफ ये, एक मिनिट, हरबर साउंद सुन लिया न, अब लेट क्यों कर, आजाओ, जल्दी से आजाओ, यहाँ ने के बाद, हवाई चार्स ऐसे उडएगा, वहाँ से एयरपोर्ट आजाना, क्यों ससुर जी, कैसा लगा हमारे टेपरेकाडर गेम, इसके बाद कौन सी जगह जाना है, सर, पोन ने आएगा तब तक कैसे बताएगा? वाव, ब्यूटिफुल, टीवी पर देखने पर इतना टेंप्टिंग लग्राएगा? डेरेक्ट देखूंगा, तो कैसा लगेगा? गंदी ड्रेस है! मैं ट्रेस नहीं देख रहा हूँ. ओ, ची, ची, औरत की सुन्दरता दो तो इंच के कपड़ों में नहीं दिखाई देती, छे गज की साड़ी में दिखाई देती है. साड़ी में? साड़ी की स्पेशालिटी पता है क्या? क्या है? इसमें जो चीज छुपानी होती, वो छुपा सकते हैं, जो चीज दिखानी होती, वो दिखा सकते हैं, और फिर भी सामने वाले को अट्राक कर सकते हैं. प्रूप कर सकती हो क्या? देखना चाहोगे? क्या हो क्या है? करने वाला सासूर जी बोलेगा तब मुझे देना मैं सासूर थोड़े हूं सर इडियट हैलो टिन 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 होटल अनुपामा की तरफ से टाइम ठीक दो घंटे बाद चैलेंज का समय चार बच जाएंगे सासूर जी यह सब मुझे मालूम है आर जाएंगे ना देखना मैं ही जीतूंगा ऐसे कैसे जीतेंगे गुस्से में मैं आकर मार दूँगा जीर दूँगा बोल बोल के अब तक दो बार हाट जोके हो अब क्या हुआ अभी तक हमारे ठेकाने नहीं ढूंड पाए मुझे तुम पर दयार है यह ससूर जी कौन होता है रहे मुझे पर दया करने वाला तुमारी आवकाट क्या पता है मुझे देखकर तुझे डरना होगा मैं क्यों डरूंगा अपनी लोव वोल्टेज से बड़ी मुश्कल से तो एक लड़की पैदा कर पायो आई वोल्टेज से पांच छे पैदा करने की ताकत कितने दिनों बाद अपनी लोकल भाशा सुनिया सुनकर मेरा दिमाग फ्रेश हो गया ये ये है मेरी रेंच तेरे बाप की आपने जहां गाली सीखियो से स्कूल का मैं हेड मास्टर रहा हूं चर्पी जड़ा जोड़ रहा है मेरा दिमाग मत घूंगा चेंगी चुट और अग अधार अधार तू ऑफ कर रहा हूं सर अधार तू तेरी ताथा तू रहा ताथा तू रहा ताथा दू आधे गंटे का टाइम दीजैं सर्लीश्ट बना के दिताओं गाली की क्या हुआ सासुर जी स्टाउक ख़तम हो गया बोला था न तू कालियों में कमझोर है ये आग य तेरे वरना दिमाग सड़ जाएगा क्यों सब्सूर जी निकली ना भड़ास या भी बाकी है सामने होता ना तेरी तो सब्सूर जी आपकी तरह पहले भी किसी ने सोमार को मंगलवार बताया था करेक्ट सार मैं तुम एक चांस देता हूं मैं जानता हूं तुम हमें नहीं पकड़ पाएगा मैं तुम्हारे सामने रूप बदल कर आऊंगा और अगर तुने मुझे पहचान लिया तो मैं भानू को तुम्हारे पास छोड़ कर चुप चाप यहां से चला जाओगा ई से शेन मैं आवड़े मैं आपको लुटे, हुआ लुट राजड़े गाँ आए लुटे आए इपोल मार दोगी नणा मार दो ट्याह दो बार सुसाइट करने गई क्योंकि मौत ने डरती तीन तीन लोगों ने धोखा दिया तुम्हें इसलिए बाद्मियों से भी ने डरती हो तुम अब तुम्हें मार कर उस केस को द्येवदास की सिर्फे मर दूंगा दो सिर्फ एक मिनिट बचा है यहां ज्यादा देर रुपना अच्छा नहीं होगा चला कि अपना शंग बूलाई मिल गया तुम्हारे पिता जी ए देवदास हलो ससुर जी टाइम से पांच मिनिट ज्यादा हो गया है हम लोग चीद गए हैं और तुम हार गए हो यही बात एक बाद जरा बाहर आकर बोल तू के जिए जा रहा था ना कि तुम्हें किसी भी हाल में हो गया अबते शमय से पहले इसके लिए उतनी इंपॉरटेंट नहीं है लेकिन वानु अपर लिए मौश्ट है आप इस पर पिस्टॉल रखें ठीक है यह चाकू रख दिये दो अरे यह कैसी आवाज है औरे पॉपर यह तो बहुत चालाक है तो अपनी मा की कसम खाकर जूड़ बोला मैं तेरी कसम खाकर सच बोल रहा हूं दिव्या को नहीं छोड़ा तो भानु को मार दूगा दिव्या अब की तरह नहीं है जबान का पक्का लग रहा है लड़की को छोड़ देना चाहिए आज अब चला एर दो जाए इंडियन्स पे भरोसा करके मैंने धोका खाया, अमिरिकन्स ने मुझे फूल बनाया, दोनों पर से मेरा भरोसा उट चुका है, इसलिए मैंने तुम लोग को यहाँ पर बुलाया, इतना मारे इतना मारे क्या दमारा हो जाए, ए, कल के बाद तेरा वीजा एक्सपायर होने वाल इसे वीजा एक्सपायर होने के बाद अगर एक दिन भी एक्सप्रा हो गया, तो अमेरिकन गॉव्मेंट तुम्हारे पासपट पर रेड स्टैंप फोकतेगी, पासपट पर अगर एक बार भी रेड स्टैंप लग गया, तो जिंदगी बर कभी तुम अमेरिका नहीं हुआ था, आतंगवादियों के साथ तुम्हारे पुराने संबंद है, कहकर केस पर केस बनवाऊंगा, और तुम्हें हमेशा के लिए भसा दूगा मैं, इस धरमराज से पंगा लेने चला था तु, हां? धरमराज, प्यार तो सभी लोग करते हैं, लेकिन शादी करने की हिमत कुछी लोग करते हैं, उन कुछ लोगों में से हैं, मेरा देवदास स्काट कर रखतेंगा, आपके साथ कैसे बीहे करना चाहिए, यह तु भूल चुकी है, इसलिए अब मैं भी तुझे बेटी नहीं समझूँगा, और अब कान खोल कर सुन ले तू, तुझे मैं लखी को हैंड ओवर करने वाला हूँ, और फिर उसके बाद, बल ठीक, शाम को पाँच बजे तुमारे उसके साथ सगाई होगी, उसके बाद, आट बजे उसके साथ होगी, शादी, शादी कहांगी, यह मेरे सिवावाल कोई भी नहीं जानता है, और अगर जानता भी है, तो वो कभी भी उस जगह पर नहीं बहुत सकता है, भराम राज, देवदास को मार अगर तुमने उसे नहीं मारा, तो दुनिया की किसी भी कोने में मुझे छुपा दो, शाम के पाच बजे से पहले वो वहाँ पहुच जाएगा, देखना आट बजे से पहले, अमेरिका की 50 स्टेक्स के किसी भी एरिय में से हर हाल में इंडिया लेकर जाएगा, अगर ऐसा न तो हमारा प्हा सच्च्छ नहीं मिस अव्यूच नहीं मेरादास नहीं, तो वो मेरा देपास नहीं है प्रिर्ट्रया हूँ! यह इसक्तर? यहनी ईसक्तर? आपे गारूं! गायतारू! कहा है कहा है कहा है आए तो जन्नी मानूगा तुझना रहेगा पता भानू कहा है पता नहीं तो मैं नहीं तो मैं पता क्या तरूंगा पिताजी ने तुम्हें बहुत मारा ना हमारे शरीर अलग हो सकते हैं लेकिन हमारा दिल एक है तुम्हारा वादा मेरा वादा है पहले वादा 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 पूरा करना होगा ग्या रहे वादा हुआहा रहे वादाए प्याओ ज्याओ बहुत जेड़न खजये टेड़िल्स थाइ़ घे लगे सलीद बान समय भणारो परोगदान हत्म. झाल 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 मुझे बहानो चलिजा चलिजा यहां से मुझे किसी का प्यार नहीं चाहिए मुझे किसी मुझे किसी किसी करहाँ है हुआ है कि अगkien अगाउ.. करेक्ट पांच बज रहे हैं कि देवतास निभाया यहां पर आया और मुझे लेकर जा रहा है मैंने दो कॉल की बात की थी ना एक तो हो गया दूसरे के लिए वेट कीजिए उसने जो कहा वो करके दिखाया वे एरपोर्ट जाएगा तुना 50 स्टेट्स के सभी एरपोर्ट में करें जाओ तुम लोर और वो कहां से फ्लाइ करने वाला है पता करो जाओ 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 अल्ड बस्त, तेंक यह रिमाग जारा है और पता नहीं देवदास कहा है गया बैम बैम लिपन आलोग मैम भाइप जानको थे लोग अजिए और प्रदोल कि अजिए आरपोट प्रदोल करना दूर्श कर अजिए जाने माला है गुर्षाइब दो करोगार वारो जान पूर बने बने दो चाहिए अरफिती आपकों आपकों अरफिर यह कासिन इंदिन फ्राइब अरफिती फुल्ली उप्रिपाइब आउ गंसाज़ कि यह सब कोने सब्सक्राइब कर देगा अगर हमें मिला तो से पासपूर्ट के साथ मैं खटम कर दूगा वादे राक्षा यह तो प्रेग्नेंट है पेम स्थार्ट हो गया बढुमे नहीं हो सकी अप्रों लिएश नहीं आडिया को टाइम हो रहा है चल्दी आओ अभी तक नहीं पहुंचा आके एक घंटा हो गया किसे हमें पागल टाइम हो रहा है अब हमें चलना चाहिए लगता है देवदास नहीं आएगा बिना वज़ा मैं फंस गया अमेरिकन्स को मुझे जवाब देना पड़ेगा अब चलो वहां बोर्डिंग क्लोस हो गया है प्लाइट टेक ओफ के लिए तैयार हो गया अब क्या आएगा चैरेक्ट हाँ नहीं चलो घर चलो जा हुआ है मानो देवदास की दर है मा असल में हुआ क्या है तुम तो बताओ मुझे मैं किस से बात करूँ है मा ये फूल हलो देवदास बोलो जो बात मैं तुम्हें बताने वाला उसमें हजार सुनामियों की ताकत है कान खोल कर मेरी बात सुन ले मेरे प्यार ने मुझे वादे से हटना नहीं सिकाया वादा टूट गया तो देवदास देवदास नहीं रहेगा उच्पे और मेरे प्यार पर पानु तुससे दूर हो गई। उस दिन टाइम के बाद हमला करके तुन्हें अपना वादा तोड़ दिया। ये तेरा केरेक्टर है। मैंने जो वादा किया था उसे पूरा नहीं कर पाये असलिए पानु को तुमारे पाद छोड़ कर जा रहा हूं। ये मेरा केरेक्टर है। धरमराज तो यही सुच रहने कि मैं तुमारे जाल में भस गया हूं और तरह तरह के बहाने बना रहा हूं। चैलेंज का मतलब यूथ है। यूथ में चैलेंज स्पृट नहीं हो तो सचन या सानिया मिर्जा नहीं बनेगे। सब सन्यासी बन जाएंगे। और सन्यासीों को प्यार करने का बोई हक नहीं होता। मेरी टेम्परामेंट के आदमी के लिए उसके हार मौत के समान होती है। मैं प्यार के हाथ हो मारा गया। सिंदगी भर ये हार गले से लगा कर रखूँगा। ये दर तु कभी नहीं समझ पाएगा लक्षमी नाराया। लेकिन गलती तुम्हारी नहीं है। तु जहां रहता उस जगह की है। इंडिया में प्यार के लिए ताज महल बना। और अमेरिका में इसके लिए एक छोटा सा समारक भी नहीं है। तू प्यार कैसे जान सकता अब तक भानू की प्यार में डुबा हुआ था, अब उसकी यादों के सागर में तैरुप रहता। गुट पाय धरम राज लक्षमी नाराया। लेकिन तेरे अंदर मैंने कभी भगवान नहीं देखा। आज के लोग लड़की की शादी से नहीं डरते। कहीं वो प्यार ना करें इस बात से डरते हैं। आप लोगों की समय में प्यार नहीं था क्या? आपको अपने प्यार की एहमियत तो है, लेकिन बच्चों की प्यार की कोई एमियत नहीं। इसा कहकर मैं आपके खिलाफ नहीं जा रहे हूं। मैं यहीं रहूंगी। आपकी बेटी बनकर नहीं। देवदास की प्रेमी का बनकर। प्यार मुझे प्यार से मिला। और प्यार से ही दूर हो गया। एमिय। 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 चॉकलेट प्लीज नो थेंक्स इस स्पेशल कि मिस्स्यों जेवदास भानु तुम्हारे लिए पैदा हुई है भानु ने जैसा कहा बंच तत्व को शाक्षी मान का तुम्हारी शादी कपती हो चुकी है और लड़की का असलेगर उसकी ससुरार होती है तू ही जीता इसमें मेरी कोई महांता नहीं है अमेर का आने के लिए फैंट्स ने हेल्प की और यहां करदेविया ने हेल्प की इस सब के बाद ही अगर आपका मन नहीं बदलता तो सब बेकार अमारा प्यार आपके बदलने से जीता है एक बोतल दवा दिया तो हिर्दय परिभरतन हो गया इनका जब तुम लोग साथ मेरे तो अलग करने की कोजिश कर रहे ते अब आला गये तो साथ मिलाने की कोजिश करना अजीब कंश्यूज आदमी है देखा न हमारे का सोचा तो नहीं मारा